हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब अच्छे होंगे फ्रेंट्स आज के वीडियो में हम लोग पहने वाले हैं नगरिया समाशास्त्र का महत्व बहुत ही informative topic है और बहुत ही important topic भी है तो नगरिय समाशास्त्र की से कहते हैं और नगरिय समाशास्त्र की परिभासा नगरिय समाशास्त्र की विशेस्ता ठीक है ये सभी आपको जो है वीडियो पहले चहीं बना दिया गया है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर हमारे चैनल पर मिल जाएगा जब प्राचीन और आधनिक नगरों की प्रगती में जमीन आसमान का अंतर है, आधनिक यूग विज्ञान प्रदोग की विकास और प्रगती का यूग है, नगर के व्यक्तियों के सामाजिक समंद, मुल्य आधर्स, मनेताएं, विवहार करने का धंग, रहन सहन और मानसिकता आधी म में बहुत बदलाव आगे हैं, इस दृष्ट से नगरिक समाज सास्तर का महत्व लगातार बढ़ता ही जा रहा है, नगरिय समाज सास्तर का ध्यन के महत्व को निम्न अंसार से स्प्रष्ट किया जा सकता है, चले एके करके हम लोग टॉपिक जो है पोइंट बाइपोइंट हम लोग देखेंगे, देखे सबसे पहला महत्व है कि नगरिय नियोजन में सहायक, जो नगरिय समाज सातर है वो नगरिय नियोजन में सहायक होता है, कैसे चले जानते हैं, वरतमान में नगरिय नियोजन को अध्यतिक महत्व परदान किया जा रहा है, आधने की युग में नगर कही समस्याओं से ग्रसित है इसलिए भी इनका नियोजन करना जरूरी है नगर के नियोजन के लिए मास्टर प्लान की आवसकता होती है अतर नगरों का नियोजन आधनिक सब या समाज की सबसे बड़ी आवसकता है आज नगरी करण और अधोगी करण में तेज गति से व कि सुरिद्य को विवस्थित के लिए इसन का नियोजन करना अनिवार्य है नियोजन के अभाव में अनेक समस्याओं काय जन्म और वीकास होता है नागरीक समाज विज्ञान में नगर नियोजन का विशेस अध्यान किया आता है जो सभित रिष्टी कुन्ड से अध्यदिक महत्वपुन है अगला महत्व है नगरिये समस्याओं के अध्यान करने में छोटे छोटे ग्राम होते हैं वो नगरक रूप में परिवर्तित हो रहे हैं जो तक्निकी प्रागती से नगर की सिमाओं को और अधिक आगे बढ़ा दिया गया है इसी के साथ नगर की आर्थिक सामाजिक और सांस्कृतिक समस्याओं में भी लगतार विद्धी होती जा रही है इसका विस्त्रित अध्यान या सास्त्र करता है और उसके निराकरण के लिए भी एक दृष्टी और दिशा प्रदान कहता है अगला महत्व है तीसरा नगरिय समाज का विसलेशन जो नगर के विभिन एकाईयों संस्थाओं समूह और समधाओं का विसलेशन करके इसका अध्यान करता है इस अध्यान पदती से परतेक नगरिय सम समाजिक एकाई के विभिन पक्षो का ग्यान प्राप्त होता है यह महत्व समझे के अगला महत्व है आर्थिक समयों का निबारण तो नगरिय जीवन में अनेक प्रकार की समद्सयाओं होती है जो ये समस्या होती है वो अपने आप ही उत्पन्न हो जाती है इन समस्याओं का समाधान करना नगरिय जीवन और समाज के लिए जरूरी है नगरिय समाज विज्ञान के ज्ञान की सहता से अपने आर्थिक समस्याओं का निदान किया जा सकता है अगला महत्व है अंता समंधों और अंता किरियाओं का अध्यान नगर के जटिल व्यवस्था में अंता समंधों और अंता किरियाओं को समझना सरल कार्या नहीं है विभिन जाती, संपर्दाय, संगठन, धर्म और वर्ग के मध्य आज किसी प्रकार के समंध है और उनमें परस्पर किस प्रकार की अंतर क्रियाएं होती हैं इसका वैज्यानिक अध्यान नगरिय समाशास्त्र ही करता है किसी भी नगरे समश्याओं की प्रिष्ट भूमी में विभिन वर्गों, धर्मों, जात्यों और संपर्दाओं की परस्पर कटू आहट में जन्मी अंतर किरियाओं का परिणाम होती है जैसे संपर्दाइक जगरे और तनाओ, जातिके जगरे ये सभी होते हैं परिवर्तन का अध्यान नगरों और महानगरों में तेजी से बदलाव आ रहा है नगरी वक्ति जो नगरी मतलब नगरी पर रहने वाले वक्ति को नगरी वक्ति का एता ठीक है तो नगरी वक्ति के मुल्य और मानसिक्ता में अध्यतिक परिवर्तन देखा जा सकता है सब्वेता और संस्कृति के सुख दाई दर्शन से संपूर्ण भारतिय संस्कृति के माप दन्डों को ही बदल दिया है इन परवतनों का नागरिक समाजिक विवस्थित और वैग्यानिक अध्यान करता है अगला महत्व है नगर से उपजी चीजों का अध्यान वरतमान में नगरवाद व disparities के जीवन पधती की सैली बन गयी है वरतमान में अभी किसमय में वक्ती के जीवन पधती की सैली बन चुकी है इसके आकरसान से नगरों की जन संख्या के गनत्व में जहां विद्धी की है वहीं इस बहु आयामी समस्याओं को भी जन्म दिया है जैसे रहने की समस्या, गंदी बस्तिया, बेकारी, जगड़े और तनाओ, भरष्टाचार, अनैतिक्ता, विभिन्द बिमारिया एवाम रोग इन सभी को जन्म दिया है अगला महत्वा है नगरिय विकास में सहायक नगरिय नियोजन का मूल उदेशिय नगरिय विकास करना होता है उदारन के लिए ऐसे कारेक्रमों को संचालेत और निदेशित करना जिनकी सहता से नगरिय समदाय के विकास क्यों गती प्रदान की जा सके ऐसा करने के लिए नगरियसमाज विज्ञान का ज्ञान महत्वपून है इनका कारणया है कि नगरियसमाज विज्ञान के अंतरगत नगरियसमाजिक जीवन का सरवंगन अध्यान करता है यही कारण है कि आधनेक युग में नगरिय समाज विज्ञान के महतों में विर्धी होती जा रही है यदि गंभीरता से विचार किया जाए तो नगरिक समाज विज्ञान के अभाव में समाजिक संग्ठन का पूर्ण ग्यान प्राप्त नहीं किया जा सकता है यही करण है कि सभी देशों ने नगरिय समाज विज्ञान की महत्ता को सुविकार किया है अगला महत्व है समाजिक विगटन के तत्वों का अध्यान नगरिय समाज की अपनी विशेष्टाएं है यहां का व्यक्ति, व्यक्तिवादी और महत्व कांशी है अपने स्वार्थ को पूरा करने में किसी भी तरह का कारिय कर सकता है पडाम सरूप, समाज में व्यक्तिक, विगटन, वैसावरिती, मद्यपान, और नातिक्ता, व्यपार, आत्महत्या, अपराद और बाल अपराद में लगातार विद्धी हो रही है यह सारे तथे समाज को विगटित कर रहे है नगरिय समाशास्त्र इन सभी का आध्यन करता है और इनको दूर करने के लिए ठोस जाव भी प्रस्तुत करता है यह है नगरिय समाशास्त्र का महत्वा अगला महत्वा है समाजिक पुना निर्मान में सहायक नागरिय समाशासर नगर की अनेक समस्याओं का अध्यन करता है उसके निराकरन के लिए एक द्रिष्टी और दिशा प्रदान करता है समाज का पुना निर्मार कैसे किया जाए इसके लिए मार्क का निर्मार करता है और उस मार्क परचनले के लिए योजनाओ का निर्मान करता है इसलिए नागरिक समाज सास्त्र में पुना निर्मान के सिधानतों की वाक्या की गई है आगला महत्व है और अंतिम महत्व है क्या है कि ग्यान की साखा के रूप में कोई भी सास्त्र ग्यान की एक साखा होती है वह समाज को नया ग्यान देती है एक नई द्रिष्टी और सोच परदान करती है इस द्रिष्टी से उपयुक्त तत्य इस बात के प्रमान है कि नगरिय समाज सास्त्र नगर से जुड़ी अनेक आर्थिक समाजिक और सांस्कृतिक च समाजिक विज्ञान में ज्ञान की आधुनिक्तम साखा है यह आपने समझ लिया कि नगरिय समाज सहस्त्र का क्या क्या महत्व होता है तो मिलते हैं अगले विडियों में नए टॉपी के साथ